Hello students, in chapter primitive roots, theorem no. 3rd, order of a mod n equal to k, then order of a power m mod n equal to k upon greatest common divisor of m, k. तो मेरे आपको मैं थेओर नम्टर विल्ए में आपको मैं थेओर नम्टर वन का था, बेजर वरी इपोर्ड़न थेओर उसमें क्या था बेटा, order of a mod n equal to m, a the power k, concurrent 1 mod m, then m divided k, ये यूस करेंगे हैं बेटा, इसमें में, तो मेरे ये प्रूब करना है, order of a mod n equal to k, order of a the power m mod n equal to k upon greatest common divisor of m and k, let m k, k का greatest common divisor d ले लिए, तो मेरे यहाँ पे क्या प्रूब करना है, order of a the m mod n equal to k upon d प्रूब करना है, clear है, यहाँ पे बेटा, अब जहाँ देखो, d divided m, d divided k, okay, m equal to m1 d, k equal to k1 d, तो यहाँ पे k upon d, किसके एककोड आगया, d1, तो मेरे यहाँ पे क्या प्रूब करना है, to prove order of a the power m, mod n, equal to d1, clear है, तो मेरे क्या प्रूब करना है, a the power m, d1, concurrent one more n, मेरे यहाँ प्रूब करना है, clear है, बेटा, मैं जहां का पूँचे है, बेटा, sorry, k1, k1, sorry, k1, मैंने यह प्रूब करना है, clear है, तो मैंने इसका order कितना prove करना है, k1, left, order of easy power m, mod n, किदरने यह, t, prove कितना करना था, t, k1, तो मैंने क्या prove करना है, t, equal to k1, इसके लिए मैंने क्या prove करना है, d divided k1, k1 divided d, मैंने यह प्रूब करना है, बेटा, okay, first, we prove, first, we prove, k1 divided d, कुछ step में प्रॉडम बेटा, k1, m, k, इसको मैंने d ले लिया, तो मैंने पास क्या है, k1, d, d divided m, d divided k, k कुण d की value कितनी आ लगी, k1, तो मैंने टार्गेट यह, तो मैंने t, assume का लिया, t, को किसके लिए प्रूब करना है, k1, तो मैंने यह प्रूब करना है, तो first, मैं प्रूब करना हूँ, k1 divided t, okay, बेटा, तो k1 divided t, तो मैंने इसका order कितना लिए, तो इसको ऐसे लिए हूँ, na, a, d, m, t, concurrent, 1, more, n, तो इसको कैसे लिए हूँ, a, d, power, m, t, concurrent, 1, more, n, okay, a का order कितना हुआ, k, आप दिखे बेटा, order फे, m, a, d, power, k, concurrent, 1, then m divided k, तो यहां पे इसका order कितना हुआ, अपर दिखे हूँ है, यहां पे a की पावर m, t, concurrent, 1, means, यह थिखे लिखे होगी, by theorem 1, तो मेरे पास क्या है, k, divide, m, t, then k किसके एक को लगा है, k, 1, d, divide, m किसके एक को लगा है, m, 1, d, t, तो k, 1, divide, m, 1, t, अब greatest commodity condition मेरे आज़ो, यहां पे देखो, m, d, m को divide कर रहे है, d, k, को, यहां पे m, 1, करना अटा यहां पे k, 1, t आपको मलूं है m, k, 1, ka greater count, always stiqa, तो m, 1, k, 1, ka greater count, always,ितना अपट है, m, 1, k, 1, k, 1, k, 1, k, 2, का divide कर रहा है, कैसे कर नहीं सकता यह सेखिंद पार्ट पर आयो गता है किसके में क्या दूब करना है भी टू पलग नहीं तो यहाँ पर देखो हो कि तरा देखें कि तरा कि तरा कि तरा के स्विट लिख वाई तो यहां पर कि तरा मर्णें तो मैंने क्या ची यहां पर आवर में ले ले रिए A power K M1 concurrent 1 mod N क्योंकि मैंने ये प्रूब करना है ना T divided K1 इसके लिए है तो A भी power K M1 concurrent 1 mod N मेरे पाज ये अगर अब मैंने K जो लिखा था D divided M D divided K मैंने क्या लिखा था M equal to M1D K को क्या लिखा था K1D तो यहाँ प्रूब के लिखा A भी power K1D M1 concurrent 1 mod N तो अगरा देखो M1D किस के एकोल है M A भी K1M concurrent 1 mod N तो यहाँ प्रूब के लिखा था M A भी power K1M concurrent 1 mod N इसको यहाँ लिखा लिखा A भी power M K1 concurrent 1 mod M अब यहाँ प्रूब के लिखा इसका order में कितना कंसीट रखिया था T कि यहाँ पर कितना भार है K1 तो T किसको divide करेगा के लिखा अगें दोर देखने लिखा लिखा इस यह गिवन है A भी K concurrent 1 mod N मैंने पावर यहाँ पर M पर ले लिखा तो A भी power K1 concurrent 1 के की वेलू कितनी है K1 D D M1 कितना है वेटा M तो A भी power M K1 concurrent 1 आगा पहले यहाँ पर A भी power M का order कितना था T अब यहाँ पर कितना आ रहा है K1 वाइट यहाँ फरस्ट T को divide का रहा है T K1 को divide का रहा है तो T किसको लागा वेटा K1 Okay, next video में वेटा और वी कॉंटिनु करूंगा तियोंगा So, thank you very much